जो जायरीन हजरत अलिशा सालशा रहमद लालकी दरगाश्रीप ही ढर्गाशिप के लिए ट्रेम से आते हैं और यह पर यहां पर यहुरा ज्थि लाकऽा हूए और आप यहां पर फोले के अपर काते ज्नल Does sett- यहां मतलब हर ब्राइड़ी मतलब हुए यह कमकम उमर के कोई चार महिने का को तीन महिने का यह बच्क्रिये यह यह बीसे लिए यहां पर भी धुकाने लग रही है ईस तरफ चादर बोड़ रही हैं और प्रीस बैल आइकन को दबा दीजिए ताके हमारी आने वाली वीडियो की जानकरी आप तक पहुंच सके अज़रत हाजी वारी सलीश रह्मत अले की दरगा शरीफ का और देवा शरीफ का क्या मंज़र है इन्शालला आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाओंगा दोस्तों मैं असक्त मौझूद हूँ देवा शरीप में और आज मैं आपको हजरत हाजी वारी सलीशाह रहमतुला अलही की दर्गाश शरीप की जियारत कराऊँगा दोस्तों देवा शरीप का मेला जारी है यह आप देवा शरीप का मंदर देख सकते हैं यह बहुत ही खुश्रत मंदर है दोस्तों जो जाहिरीन हजरत हाजी वारी सलीशाह रहमतुला अलही की दर्गा शरीप की जियारत के लिए ट्रेन से आते हैं वह जाहिरीन बारा बंग की स्टेशन ङन यहां से की र्एल्वे स्टेशन याँ से की रिइलवे स्टेशन लगबग 13 केलोमीटर दूर है यहां से लठनों लगबग 22 किलोमीटर की दूरी पर है जो जायरीं हजरत हाजी वारेस अलिशार थर्एक जीयारत के लिए ट्रेन से आते हैं वहा बारबंग की रेलवे स्टेशन से डायरेट गाड़ी मिल जाती है देवा शेरीफ के लिए देख रहे हैं आप ऐसी गाड़िया मिल जाती है बारबंग की रेलवे स्टेशन से मैं यह मंजर देख सकते हैं आप देवा शरीप का बहुत ही हुवसूरत मंजर हैं चला के इस तरफ काफी समानु की दुकाने लगी है काफी दूर दूर से जाहरी नाते हैं कि हद्रत हाजी वारीज़ 1 जा रहमतु लाहिक की द्रगा शरीप द्पिस जारत के लिए दोस्तो European अर्ज मारुद एपने दिली तमन अपनी दिली खाईशे फजर्ट की बारगाउं में पेश्ट करتे हैं अब हुआ यह मंदर देख सकते हैं आप देवा शरीप का यह यह को सबहान अल्ला सबहान अल्ला सुबहान अल्ला सुबहान अल्ला हम आपको दिखाएंगे यह आप इस तरफ देख सकते हैं इस तरफ काफी तरह तरह के घोड़े हैं आई यह मैं आपको दिखा देता हूँ यह आप इस तरफ देख सकते हैं इस तरफ काफी तरह तरह के घोड़े हैं यह देख सकते हैं आप मेरा नाम है तसलीम तसलीम भाई तो तसलीम भाई आप हमें ये वताईए ये जो घोड़े का मार्किट है ये मार्किट कब लगता है और साल में कितनी दफ़ा देवा शरीप में लगता है यह साल में एक ही बार लगता है तो यहां पर कहा कहा से लोग घोड़े लाते हैं यहां पर बहुत दूर दूर से गोड़े आते हैं पंजाब से आते हैं और गुजरात महराश्ट बिहार राजिस्तान हर जगह से यहां गोड़े आते हैं जहां भी गोड़े के सौकिल लोग रह बाड़्य होते हैं एक का 나올 आटाने गॉड़ा होता है और चलने वालाय घोड़ा और सब्सक्राइब पर और उहां देखना वहां दोरते हैं तो अभी आप इस मार्केट में कितने गोले लेकर करें अभी स्मार्गेट में करिए करें पंचीज गोले हैं यहां और बोला यह देखिया कि यहां से पूरादे कि वीडियो बनाएए पूरा इस घोड़े की आख थोड़ी अलग है जी इसकी आख जो है एक आख वाइट है एक थोड़ा आलका जबाब है इसको बोलते हैं जैमंगल भी बोलते हैं शुलिमानी भी गोलते हैं यह होता है यह देखिए एक बच्चा यह है यह बच्चा भी चौकड़ी चलता है चलने वाला विनाकंद बच्चा है अब दाद नहीं किया फोड़े बहुट हैं प्ने पास ए कड़े ए गोड़ा यह चलने वाले गोड़े रीस वाले जो अच्छा भागने वाले गोड़े यह कौन ची नसल हुआ यह सिंधी नसल है यह भागने वाला ऑला भागने वाला एटेश वाला यह जो एक त December आट चांथ उस उते हैं यह अबिन्हें फाले में बाद कर रहे है यह अब है इस नाकंद वाज्च्ञ उना मतलब अभी इस्के उम्म रह कंदर महीं पंद्रा महीने काई है जी और अब इसकी हाइड है 61 पिलस एकसट पिलस हाइड है नाकंद बच्चा है अब ये दात नहीं किया है ये भी देखिए चलने वाला गोड़ा है सिंधी नसल का है ये भी रेस वाला गोड़ा है और देखिए ये गोड़े है ये भी गोड़ा रेस वाला गोड़ा है ये भी देखिए रेस वाला गोड़ा है और ये बच्चे हैं ये देखिए नाकंद बच्चा है ये भी 12 कर दो तेरा महीने का बच्चा है अर दिखा रहा हूं आपको यह भी देखे नाकंद बच्चा है यह भी बच्चा है चक्ड़ी बच्चा है यह किटए महीनिक बने इस का जो फोड़ी जा थे हुछ lira उनों अटलगें मतलब इसको सूलेमानी बोलते हैं और कुछ लोग को जायमंगल और यह चोटे-छोटे बच्चे यह चोटे-चोटे बच्चेज और वचे ए बच्चे creativity है यह बच्चा है तरह हर बारति व्यक्ति उमर के होंगा फ़िर भी इस मेले में हर उमर के घोड़ा है तरा कोलि पर बढ़ा तक यहां हर कीमत का गोडा मिल जाएगा हर तरह के बिल जाएगा हर उमर के हर उमर के बूर के दोस्तों। ऐब हम भी हम हजरत हाजी वारिश अलीश रह्मत रलाल है की दर्गा शरीव की जियारत के लिए जा रहे हैं यह जो आप जगा देक रहे हैं तो यह जगा हजरत हाजी वारी सलीशाह रहमत अले के दर्गा शरीफ के करीब में ही यह जगा है यह आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर काफी तरह तरह के घोड़े हैं और काफी खूबसूरत खूबसूरत घोड़े हैं यहाँ पर और हर उमर के घोड़े यहाँ पर है आप देख सकते हैं आप आगे की तरफ भी देख सकते हैं आगे भी काफी तरह तरह के गोड़े हैं कि यह बहुत ही खुफ़रत मंजार दोस्तों देवा शेरीफ का अब यह जो आप रास्ता देख रहे हैं इस रास्ते से अभी हम हजरत हाजी वारी सलीशा रहमतुला अले की दर्गाश्रीप की जियारत के लिए जाएंगे आप यह वाला जो रास्ता देख रहा है कि सुभान अल्ला सुभान अल्लाव कि यह मंजर देख सकते हैं आप कि देवा शेरीफ का बहुत ही खुक्सुरत मंजर है और ऐसी गाड़िया मिल जाती है कि बारावंग की रेलवे स्टेशन से कि डाइरेट डेवा शेरीफ के लिए और यह आप इस तरफ काफी तरह तरह के सामान्यों की दुकाने लगी है और इस तरफ का भी आप मंदर देख सकते हैं इस तरफ भी काफी तरह तरह के सामानों की दुखाने लगी है यह देख सकते हैं यहाँ पर खाने की होटल है दोस्तों यह आप देख सकते हैं यहाँ पर खाने की होटल है और यह अक्रम होटल है और यह आप देख सकते हैं यहाँ पर चाय की दुकान है असलाम अलेकुम भाई आप लोग कहां से यह सुधिया माओ यह कहां पर है यह फतेपूर के सेट परता है अच्छा फतेपूर की तरफ है तो यह देवा शेरिट से कितनी दूरी पार है वाई 20 कि यह कितने सालों से आप मेले में दुकान लगा तो से कम 20 सालों से माशाला तो आप खाने में क्या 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 खिलाते है बोस्त है कीमा एंडा मुर्गा है कलेजी है रोटी कबाब पराधा बिर्यानी आलुगोवी की सबजी दाल फाराई क्या आप राद बर खुली रखते है राद बड जब तक 10 दिन तक प्लिटी एंग विले के घरे और ऐसा दिन पहले हैं चाहर बाद दिन पाले पांच दिन पहले पाँ दिन गा लेते हैं सब ऐते वार्च तुन पहले तने व्ला ऑप्या पांच रूपे की रोटी पांच रूपे की रोटी इतनी बड़ी है जो जैसे साधी में पकती है और यह देखें आप यह तंदूर है जलते वे आख के अंदर हाथ डालके रोटी निकालना पड़ता है यह देखें आप यह तंदूर की रोटी इस तरह से बनती है यह यह फचा ए Hoppe यहा जाऊन पने रोटी से मेले में आते हैं जी जीजाब हरे हुमारी दुकान होगए यह ंदोण साल हरे हां दूगै रोग को देखें में क्या क्या लोगों को देखें तो यह आप इस तरह भी देख सकते हैं इस तरह भी एक होटल लगी भी है असलाम आलेकुम बाइसाँ आप लोग कहां से आप कहां से वाई यह सुडिया मौ के पास बारा बंकी सुडिया मौ अरे बीस किलो मिटर हैं कितने सालों से आप मेले लगाते हैं आठ दिन पहले आट दिन पहले आट दिन पहले यह इस वारित पाप के मेले से पहले से रगने लग जाती हैं किटे दिन पहले से लगने लगड़नी अाइट नहीना काने लिए फंखाने में में दिर्ञ подготовर कृम मुरगा करेजी दिरी अपने दुकान को कितने दिन पहले ले करके आगे दस दिन पहले यह यानि आप अपनी दुकान में लोगों को क्या क्या खिलाते हैं मस्यालाइब और रोटी किस तरह की होती है कमीर लोटी अच्छी होती जो साधी व्याओं में पकती हैं जो साधी व्याव में पकती है वही है खामिरी रोटी है बाटी दिखाइए तदूर की रोटी इसे तंदूर की रोटी है यहां पर आप जाहरी नोगों को बिटा तक है इदर किलाते हैं और आप इमेले से दस दिन पहले दुकान लगाए है यहां देवह मेले में फ़स्ट आम वाकी हम सौधी रिटेन है यानि हम दो बार सौधी से हो आपकी हुए हुए हम यहां पे बहरेज में लगाया लखनों में किया बारा बंकी में क्या एक मसाओली पड़ता है बारा बंकी की पास वहां पिक एक रएज आप कहाँ पर दुकान लगाए बहुत अच्छा लग रहा है आपको अगे काफी तरह को दिखाएंगे यह देख सकते आप इस तरफ भी काफी तरह-दरह के सामानों की दुकान भी काफी तरह तरह के सामानों की दुकाने लगी है और देवा शरीफ के मेले से पांच दिन, साथ दिन, दस दिन पहले से ही दुकानदार अपनी दुकाने ले ले करके आ जाते हैं और यहां देवा शरीफ में दुकान लगाते हैं कि यह आप इस तरफ भी देख सकते हैं इस तरफ भी दुखाने लगी है काफी तरह तरह के सामानों की और इस तरफ का भी आप मंदर देख सकते हैं कि दोस्तों अभी हम इस तरफ जाएंगे और इस तरफ का क्या मंज़र है इंशालला हम आपको दिखाएंगे कि यह आप इस तरभ भी देख सकते हैं इस तरभ भी काफी तरा-थाँ के सामानों की दुखाने लगी हैं और ये इस तरभ क्या आपकर जूले वगारा लगे हैं अभी हम इंशालला वहां पर भी जाएंगे जहां पर जुले वगरा लगे हैं इंशालला अभी हम वहां पर भी जाएंगे यह बहुत ही खुफ़श्रत मंजार है दोस्तों देवा शरीफ का अब कि सुवानगों सुवान अल्वा अक्या यह आप इस तरह अस तरव भी काफी तरह तरह के सव्वानों की दुकानें लगी हैं यह तो में घूपार की ने विए 2 बिला की तरह कि वह सह maternity में आप लोग कहां से आए बरेली शरीफ से आप हर साल आते क्या हर साल आते आप लोग माश्याल्ला यह हमारे भाई है जो हर साल देवा शरीफ के मेले में दुखान लगाते हैं और इनके पास तीन सो पैसर तरह के सुर में है कि देख सकते हैं यह कप पलेट काच के गिलास और भी काफी तरह तरह के बर्तन है यहां पर और यहां पर भी देख सकते हैं आप यह भी सुर्मे की दुखान है और आगे की तरफ भी आप देख सकते हैं आगे की तरफ भी काफी तरह तरह के सामानों की दुखाने लगी है और इस तरफ का भी मंदर देख सकते हैं इस तरफ भी काफी तरह तरह के सामानों की दुखाने लगी है कि कि सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह काफी दूर-दूर से दुकानदार अपनी दुकाने लाते हैं और देवा शरीफ के मेले में लगाते हैं यह आप इस तरफ देख सकते हैं इस तरफ जुले बगर लगे हैं आई अभी हम इस तरफ चलते हैं और यह देख सकते हैं आप अभी इस तरफ दुकाने लग रही है यह कपरे की दुकान है और आगे की तरब भी आप देख सकते हैं आगे की तरब भी दुकाने लगी है यहां पर भी दुकाने लगी है यहां पर दुकान लगी है यहां पर दुकान लगी है यहां इस तरब भी देख सकते हैं इस तरब भी दुकाने लगी है कि यह बच्कों के घृलोने की दशुकहाण है तो पर यहां पर भी दुकान लग रही है च्बहुकात्ज है है यह आप देख सकते हैं यहां पर जुले लगे वह अभी हम वहां पर पहुंच नहीं है है ठीकी यह बहुत ही मश्यादा भाव हैं अचैनल टोर देवा शरीफ का आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं यह हम पर प्लास्टिक के बेटन है और काफी तरह तरह के बरतन है कि अ प्याएन corona को किडिया और लगा है और यह दो सकते हैं यहां पर काफी बड़ा जूशला लगा है और आप वहां पर भी काफी बड़ा जुला लगा हुआ यह मंदर देख सकते हैं आप दोस्तों देवा शरीफ का यह बहुत ही खुबसूरत मंदर है और यह जो आप जगा देख रहे हैं यह अद्रत हाजी वारिस अलीशा रहमत अले के दर्गा शरीफ के करीब में ही यह जगा है चलिए अभी हम इस तरफ चलते हैं और इस तरफ का क्या मंज़र है हम आपको दिखाते हैं कि यह आप देख सकते हैं यहां पर यह काफी बड़ा जूला लगा हुआ है अभी हम जूले के बिलकुल ही करीब में आ गए है कि अभाई यह जूले कब चालू होंगे है रात को आज कि देख सकते हैं आप यह ट्रेन है कि अग्याओ कि अग्याओ कि अग्याओ अग्याओ काफी दूर दूर से जूले वाले अपने जूले ले ले करके आते हैं और देवा शरीफ के मेले में लगाते हैं और काफी तरह तरह के जूले लगए दोस्तों कि देख सकते हैं आप कि हमने आपको इस तरफ का मंज़र दिखा दिया है और अभी हम इस तरफ जाएंगे यह देख सकते हैं यह रास्ता है इस रास्ते से अभी हम इस तरफ जाएंगे आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर भी काफी तरह तरह के सामानों की दुकाने लगी है आप देख सकते हैं आप यह आप रास्ता देख रहे हैं अभी हम इस रास्ते से इस तरफ जाएंगे इस तरफ इनिटरव धन और कि यह देख सकते हैं आप यहां पर भी होटल लगी है और यहां पर वी आप दहकी है और इस तरफ भी काफी तरह-तरह के सामानें की दुकाने लगी है यह बड़ा ही खुफसाद मंजारे देवा शरीफ का आप देख सकते हैं हमारी वीडियो के जरिये से और काफी दूर्दूसे जाहिरीन हजरत हाजी वारिस अलीशा रहमतुलाले की दरगाश्रीफ की जियारत के लिए आते हैं और अपने अर्ज मारूज अपनी दिली तमन्न अ कि दोस्तों अभी हम इस तरफ जाएंगे कि यह आप इस तरफ देख सकते हैं इस तरफ भी काफी तरह तरह के सामानों के दुखाने लगी है और इस तरफ का भी आप मंदर देख सकते हैं कि आप कि कि यह आप देख सकते हैं यहाँ पर चाजर फूल शिंदी के दुखान लगी है कि दोस्तों अभी हम हजरत हाजी वारिस अलीश रहमत अलाह के दरगा शरीफ के गेट के करीब में आ गए हैं यह आप देख सकते हैं यह हजरत हाजी वारिस अलीश रहमत अलाह की दरगा शरीफ का यह गेट है इंशालला अभी हम हजरत की दरगा शरीफ की जियारत के लिए इसी गेट से दरगा शरीफ में जाएंगे और यह मंदर देख सकते हैं आप दरगा शरीफ के गेट के में बिलकुल की करीब का UP मंदर है यह सोन हल्वै की दुकान है और यह लूबान की दुकान है आप निए आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी तरा तरा के लोबान है He下一ist तरफ चाधर फूल शिलिकी दुखाने लगी है अ कि उस तरफ कली मंतर शप्र लेच यह बहुत ही खुश्रत मंतरा थे अब बिलकुल ही करीब का मंदर देख रहे हैं सभानल्लाइं यह बहुत ही खुर्सुरत मंजर दोस्ता आप देख सकते हैं सब्सक्राइब यहां पर मेले की टारिक लिखी है अब वीडियो को रोकरके। हैसा भी हम साधरतuf का सब्सक्राइब आगया है। यह इस तरव काम देख सकते हैं आप इस तरव काफी जाहिरी रुखे है कि आप सुलाहन आप देख सकता है। इस तरब भी काफी जारिन रुके वे हैं है हां आप अहले कि हानला सुभान आप काफी दूर्दू से जाहिरीन हजरत हाजी वारिष अलीशा रहमत अलाही की दर्गा शरीफ की जियारत के लिए आते हैं आप देख सकते हैं इस तरफ काफी जाहिरीन लुके वे हैं और इस तरह का भी मनदर देख सकते हैं आप कि यह अगर्वारत हाजी वारीश अलिशार रहमत अलाई की दर्गा शरीफ का यह मंझर है बड़ा ही खुफसरत मंझर है दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह आप इस तरफ देख सकते हैं इस तरफ भी काफी तरह-तरह के समानों की दुकाने लगी है सब्धाने लाइफ दोस्तों आप हमारी वीडियों के जरिये से हजरत हाजी वारीस अलीशा रह्मत तो अलाय के दरगाश्रिक की जियारत कर सकते हैं अबिए हम्घे वारी श्रीशा रह्मत L Caitlin के आस्ताने मुबारक के के बिल्कुल ही करीब में हैं कμοरतों में आपको हजरे वारी शलीशा रह्मत लाश्रीब के द्रगाश्रीब की धियारत करा दिया है और देवा में और शरीब का आज का क्या मंदर हैं कर दिखा दिया है तो आपका हमारी वीडियो फसना आ है तो लाइक कर दियो शेयर और कुछ बोलना है तो कमेट जरूरा किजी अगर आपके चानल को यह हैं तो टो को सबस्क्राइब कर लिए सही जब आखेस पहले दोस्तों अगर आपने मुझे इंस्टागामपा फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टागामपा फॉलो जरूर कर लीजिए मैं महाँ पर भी काफी अच्छी पोस्ट करता रहता हूँ तो मिलते हैं दोस्तों किस नेस्ट पर जब तक के लिए बाई बाई